दोस्तों very good morning to all of you. आज के शानदार वीडियो में मैं सौरभ गुप्ता आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज का जो पहला प्रश्न है वो एक पुस्तक को लेकर बना है। जैसा कि आप सभी जानते हैं एग्जाम में आजकल बुक्स वाले क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाने लगे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हाल ही में चर्चा में चल रही एक पुस्तक जिसका नाम है an ordinary life portrait of an Indian generation, इस पुस्तक के लेखक का नाम कौन है, नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा इस पुस्तक को लिखा है अशोक लवासा ने। ऑप्शन नंबर 20 का राइट आंसर हो जाएगा अशोक लवासा ने इस पुस्तक को लिखा है जिसका नाम है an ordinary life. Option number B सही हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं an ordinary life, an ordinary life, इस पुस्तक के राइटर का नाम है अशोक लवासा। इनका एक फोटो भी देख सकते हैं। अब ये अशोक लवासा है कौन, क्या ये चीज़ इंपॉर्टेंट है? तो आंसर हो जाएगा अशोक लवासा जो हैं ये पूर्व चुनाव आयुक्त हैं। तो पूर्व चुनाव आयुक्त अशोक लवासा जिनकी ये पुस्तक है एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती है। अब यहाँ पर दोस्तों चूंकि बुक्स एंड ऑथर को लेकर बात हुई है तो हम लोग पिछले 2-3 महीनों में रिलीज़ हुई कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स को देखेंगे जिसके या तो वो किताब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो या तो उसके राइटर का नाम बहुत ज़्यादा फेमस हो, जैसे कि सलमान रुश्दी हो गए। ठीक है, तो इस प्रकार से देखते हैं कौन-कौन सी किताबें इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। सबसे पहला है कि all you need is Josh, stories of courage and conviction of twenty first century India. इस पुस्तक के लेखक का नाम है सुप्रिया पॉल। ठीक है, इसके बाद में आता है लैंग्वेजेस ऑफ ट्रूथ ऐसे एसेस 2003 टू 20, इसको लिखा है सलमान रुश्दी ने, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सलमान रुश्दी की ये पुस्तक। उसके बाद में आता है all roads leads north, Nepal's turn to China. ये आपका, अ, पुस्तक, जैसा कि आप इसका सब्जेक्ट देख रहे हैं कि नेपाल जो है ये चाइना में कन्वर्ट हो चुका है, चाइना का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस नेपाल पर हो गया है। इसको लिखा है अमीश राज मुलमी ने। इसके बाद में विनोद कापरी की एक पुस्तक है जिसका नाम है one two three two kilometre the long journey home. इसके बाद में आता है रोनी स्क्रूवाला, रोनी स्क्रूवाला की पुस्तक स्किल इट किल इट। ठीक है, अमर्त्य सेन की एक पुस्तक है जिसका नाम है home in the world, most, most important है। अमर्त्य सेन की पुस्तकें बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं। सुरेश रैना, सुरेश रैना की एक पुस्तक रिलीज हुई थी believe what life and cricket taught me, तो बिलीव इसको लिखा है सुरेश रैना ने। अमिताभ घोष की पुस्तक है जिसका नाम है the nutmeg's curse parables for a planet in crisis, इसको लिखा है अमिताभ घोष ने। Monk in Mars, monk in Mars पुस्तक को लिखा है अशोक पनगारिया।
Seven sins of the seven sins of being a mother, इसको लिखा है ताहिरा कश्यप खुराना ने। इसके बाद में आ जाता है हबा खातून। हबा खातून नाम से पुस्तक को लिखा है काजल सूरी ने। फिर उसके बाद में आता है व्हाट अ कॉन्शियसनेस, ठीक है, इसको लिखा है डॉक्टर विपिन गुप्ता ने और उन्होंने ही एक पुस्तक लिखी है what is para consciousness. Will, ये भी इंपॉर्टेंट है, विल को लिखा है Will Smith and Mark Manson. Will Smith Hollywood के हीरो हैं, उनके द्वारा अपनी ऑटोबायोग्राफी विल को लिखा गया है। इसके बाद में आ जाता है रस्किन बॉन्ड की एक पुस्तक रिलीज हुई थी it's a wonderful life. Sandeep Mishra की एक पुस्तक है fiercely female the Dutee Chand story, Dutee Chand को लेकर उन्होंने इस पुस्तक को लिखा था। इसके बाद में कौशिक बासु की पुस्तक है policy makers journal from New Delhi to Washington DC, ये पुस्तक लिखा है कौशिक बासु ने। दोस्तों जितने भी लोगों ने हमारा जो छः महीने का पीडीएफ खरीदा है, सभी लोगों के कमेंट आ रहे हैं कि सर बहुत ही शानदार पीडीएफ है, इसमें कम समय में फ़ोटो देखकर चीज़ें रिमेंबर करना बहुत आसान है, सारी चीज़ें एक जगह मिल रही हैं, टॉपिक वाइज होने से और भी ज़्यादा मदद मिल रहा है। तो आप लोग भी जिसने भी अभी तक उस पीडीएफ को नहीं लिया है, आप लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाकर उसको ले सकते हैं। क्वेश्चन में देखा जुलाई 2021 में यूनेस्को ने किस भारतीय शहर को हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट योजना के लिए चुन लिया है? तो हाल ही में यूनेस्को ने भारत के दो शहरों को चुना है, उनमें से पहले का नाम है ग्वालियर और दूसरे का नाम है मध्य प्रदेश का ओरछा। तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर और ओरछा, इन दो शहरों को चुना गया है किस चीज़ के लिए? हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप प्रोजेक्ट, इसके लिए चुना गया है। वैसे भी दोस्तों ये हाईवे से जुड़े हुए दोनों शहर हैं, टूरिस्ट के लिए बहुत अच्छा डेस्टिनेशन पहले से ही थे और हाल ही में यूनेस्को ने अपने इस प्रोजेक्ट के लिए इनको चुन लिया है। इसके चुनने के बाद से क्या होगा, यहाँ पर सबसे पहले आप देखोगे यूनेस्को सहेजेगा, सहेजेगा मतलब उसको संवारेगा। तो ये जो दोनों टूरिस्ट प्लेसेस हैं इसको यूनेस्को पहले से ज़्यादा और टूरिस्ट फ्रेंडली बनाने की कोशिश करेगा, जिससे क्या होगा, पर्यटकों का ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर आना जाना होगा, साथ ही साथ में आसपास के क्षेत्रों में इसके वजह से रोजगार भी बढ़ेगा। तो यहाँ पर देखो यूनेस्को कौन-कौन से, ग्वालियर और ओरछा दोनों ही धरोहर के लिए इस योजना को लॉन्च किया है, जिसका नाम है historic urban landscape project scheme. इसके तहत इसको शामिल कर लिया गया है। तो ये प्राउड की बात है मध्य प्रदेश के लिए, वहाँ पर डेवलपमेंट होगा इसको लेकर। हाल ही में दोस्तों एक क्वेश्चन को मैं रिवीजन करवाना चाहता हूँ कि हाल ही में यूनेस्को की तरफ से दिया जाने वाला एक प्राइज़ जिसका नाम है UNESCO world press freedom prize 2021, ये किसको दिया गया है? ये मारिया रेसा को दिया गया है। मारिया रेसा को ये पुरस्कार दिया गया है।
चलिए आगे चलते हैं। दोस्तों मैं आपको आ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो मॉक टेस्ट दे रहा हूं। दोस्तों किसी भी चीज़ को हल्के में ना लिया करो, जो दो मॉक टेस्ट दे रहा हूं उसके लिए आप रजिस्ट्रेशन करिए। जितने भी लोग, देखिए एक एसबीआई का है, दूसरा एनटीपीसी का है, जितने भी लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे उनकी मेल पर रेगुलर बेसिस पर कोई भी नया एग्ज़ाम आएगा तो उसका फ्री में मॉक टेस्ट मिल जाएगा। ठीक है, लिमिटेड लोगों के लिए स्कीम है, जाकर रजिस्ट्रेशन करें और आपको ऐसे ही रेगुलर बेसिस पर कोई भी नया एग्ज़ाम आता है तो आपको फ्री में मॉक टेस्ट उसका दिया जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में मैक्स बूपा हेल्थ इंश्योरेंस ने अपना नाम बदलकर क्या करने की घोषणा कर लिया है। तो ये जो मैक्स बूपा हेल्थ इंश्योरेंस है इसका नाम चेंज करके कर दिया गया है नीवा बूपा हेल्थ इंश्योरेंस, यानी कि इन्होंने मैक्स वर्ड जो होता है इसको हाल ही में चेंज करने का फैसला कर दिया है। तो मैक्स को हटाकर इसकी जगह नीवा कर दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं एक ब्रांड है जिसको अभी हाल ही में रीब्रांड कर दिया गया है, Max Bupa health insurance rebranded as Niva Bupa, ठीक है, और मैक्स इससे हटा दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों बैंक और बैंक और जो आरबीआई एसबीआई के एग्ज़ाम होते हैं उनमें इस टाइप के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। यहाँ पर ये जो नीवा बूपा हेल्थ इंश्योरेंस बन गया है इसके एमडी एंड सीईओ का नाम है कृष्ण रामचंद्रन। इसका मुख्यालय गुड़गांव हरि, हरियाणा में स्थित है। अवार्ड्स को लेकर अगला एक क्वेश्चन बना है कि जुलाई 2021 में यूके देश के द्वारा अलेक्जेंडर डेलरिम्पल पुरस्कार, अलेक्जेंडर डेलरिम्पल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा vice admiral Vinay Hall. Vice admiral vice admiral Vinay Hall. हाल ही में वाइस एडमिरल विनय हॉल को अलेक्जेंडर अलेक्जेंडर डेलरिम्पल पुरस्कार सम्मानित से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पुरस्कार है जो कि हाल ही में इसको दिया गया है। साथ ही साथ में यहाँ पर आप देख सकते हैं यूके के द्वारा इनको ये पुरस्कार प्रदान किया गया है। इनकम टैक्स डे, आयकर दिवस प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो every year twenty fourth of July को, हर साल 24 जुलाई को ये दिवस मनाया जाता है income tax day. Option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इस बार 2021 में इस दिवस का एक सौ इकसठवां दिवस मनाया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब दोस्तों हम लोग अपने दिवस वाली पीडीएफ से एक छोटा सा रिवीजन कर लेते हैं, जैसे कि वर्ष 2021 के लिए वर्ल्ड एलर्जी वीक कब से कब तक मनाया गया है, तो इसको जून 13 से जून 19 तक मनाया गया है और इसका थीम यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद में नेशनल इंश्योरेंस अवेयरनेस डे 28 जून को मनाया जाता है।
हल्का बहुत आपको रिवीजन करवाते चलता हूँ तो ठीक रहता है दोस्तों, मेरा ऐसा मानना है। नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे कब मनाया जाता है? 29 जून को हर साल मनाया जाता है और इसका जो थीम है वो हो जाएगा end hunger, archive food security and improve nutrition and promote sustainable agriculture, ये इसका थीम हो जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आ, एक जून से देख लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, एक जून यहाँ पर वर्ल्ड बाइसिकल डे तीन जून को मनाया जाता है, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पाँच जून को मनाया जाता है और इसका थीम हो जाएगा इकोसिस्टम रिस्टोरेशन, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मई महीने के भी कुछ रिवीजन कर लेते हैं जल्दी से, जैसे कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाया जाता है, इसको हर साल तीन मई को मनाया जाता है और इसका थीम हो जाएगा information as a public good. इसके बाद में आ जाता है इंटरनेशनल फायर फाइटर्स डे, हर साल चार मई को मनाया जाता है, इसका थीम हो जाएगा अनकवरिंग अस्थमा मिसकॉन्सेप्शंस। इसके बाद में आ जाता है पाँच मई को आपका मनाया जाएगा वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे, विश्व हाथ स्वच्छता दिवस, हर साल पाँच मई को मनाया जाता है, इसका थीम हो जाएगा second save lives clean your hands. इसके बाद में आ जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ मिडवाइफ्स, ये पाँच मई को मनाया जाता है और इसका थीम हो जाएगा follow the data invest in midwives. इसके बाद में आ जाता है world rest red cross day, हर साल आठ मई को मनाया जाता है, इसका थीम हो जाएगा अनस्टॉपेबल। फिर आ जाता है दोस्तों आठ मई को ही एक दिवस मनाया जाता है जिसका नाम है विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, जिसका थीम हो जाएगा sing fly soar like a bird. फिर नेशनल टेक्नोलॉजी डे हर साल 11 मई को मनाया जाता है, इसका थीम हो जाएगा science and technology for a sustainable future, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये क्विक रिवीजन के लिए, बहुत ही जल्दी रिवीजन के लिए ये पूरी लिस्ट आपको दे रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं हर महीने की ऐसी लिस्ट मिलती है। यहाँ पर दोस्तों जो हमारा छमाही पीडीएफ है उसमें ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, आप उसको लें, एक बार पढ़कर देखें, आपको डिफरेंस क्रिएट होगा। इसके बाद में दोस्तों अगला प्रश्न है कि हाल ही में विश्व जल समाधि निरोध दिवस, वर्ल्ड ड्राउनिंग प्रिवेंशन डे प्रति वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा every year twenty fifth of July को, हर साल 25 जुलाई को, हर साल ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई को ये दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं वर्ल्ड ड्रोइंग यानी कि डूबने से बचाने के लिए ये जो दिवस है ये हर साल 25 जुलाई को मनाया जाता है। अक्सर आपने सुना होगा किसी नदी नहर में कोई ना कोई डूब जाता है तो उसको रोकने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है। और वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का जो थीम है वो है any one can drown no one should, ठीक है, इसका वर्ष 2021 के लिए इस दिवस का थीम हो जाएगा। क्वेश्चन बनेगा कि भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंक के किसी भी निदेशक को यानी कि डायरेक्टर को दिए जाने वाले व्यक्तिगत लोन की सीमा को 25 लाख रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो आंसर हो जाएगा, पहले ये जो लोन था ये 25 लाख था, अब इसको बढ़ाकर 5 करोड़ कर दिया गया है। तो 5 करोड़, 5 करोड़ इसको कर दिया गया है। यानी कि जो आरबीआई के जो आ, किसी भी आरबीआई ने किसी भी बैंक का जो निदेशक होता है, डायरेक्टर होता है, पहले वो अपना पर्सनल लेवल पर 25 लाख रुपए तक का लोन ले सकता था, अब उस सीमा को बढ़ाकर 5 करोड़ कर दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, पहले से ज़्यादा आप लोन वो लोग ले सकते हैं। किस भारतीय ने अंतर्राष्ट्रीय गणितीय ओलंपियाड, इंटरनेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड 2021 में स्वर्ण पदक जीत लिया है? तो आंसर हो जाएगा Pranjal Srivastava. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा कि प्रांजल श्रीवास्तव ने इंटरनेशनल मैथमेटिकल ओलंपियाड 2021 को जीत लिया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर प्रांजल का फोटो देख सकते हैं, जिन्होंने बहुत ही कम एज पर इस ओलंपियाड को जीता है। इसके बाद में आगे चलते हैं, क्वेश्चन बनेगा किस संस्थान ने एंटी ड्रोन, एंटी ड्रोन प्रौद्योगिकियों के लिए साइबर सुरक्षा समाधान खोजने के लिए एक टेक्नोलॉजी केंद्र जिसका नाम है C three I hub, C three I hub को लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा इसको हाल ही में आईआईटी कानपुर ने लॉन्च किया है। ये एक एंटी ड्रोन टेक्निक पर काम कर रहा है। आपने सुना होगा रिसेंट में इंडिया पर बहुत सारे ड्रोन अटैक हो रहे थे, जिसके चलते अभी ये एंटी ड्रोन, ड्रोन टेक्नोलॉजी को डेवलप किया गया है। तो ये जो anti drone, anti drone, anti drone technology है, इसको हाल ही में आईआईटी कानपुर में इसका सेंटर बनाया गया है, जिसका नाम है सी थ्री आई हब। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आ, लिखा है C three I, I hub programme on cyber security technology in innovation in IIT Kanpur. तो इस सेंटर को आईआईटी कानपुर में बनाया गया है। इसके बाद में क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में किस देश ने फेसबुक के तरीके एक नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जिसका नाम है जोगाजोग को लॉन्च करने की घोषणा करी है। तो जैसा कि आप सबको पता है, ये जो सोशल मीडिया ऐप्स होते हैं ये अपनी मनमानी से काम कर रहे हैं अलग-अलग देशों में, टैक्स भी बहुत कम लेते हैं और इनकम बहुत ज़्यादा करके जाते हैं। तो हाल ही में ये जो जोगाजोग नाम से ये जो ऐप है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, ये बांग्लादेश की सरकार ने लॉन्च करने की घोषणा करी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी भी देश के अंदर में मोनोपोली को ख़त्म करने के लिए बांग्लादेश ने इस जोगाजोग नाम से ऐप को लॉन्च किया है, जो कि बिल्कुल की फेसबुक का अल्टरनेटिव है। साथ ही साथ में व्हाट्सएप के अल्टरनेटिव के लिए उन्होंने एक, एक ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है अलापन। अलापन नाम से ये जो ऐप है इसको भी उन्होंने बांग्लादेश ने बनाया है, जो कि व्हाट्सएप की तरह एक मैसेंजर ऐप के तरीके काम करेगा। दोस्तों आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। साथ ही साथ में हमारे इस पीडीएफ को परचेज करना ना भूलें। Thank you for watching this awesome video.